आज की खबर परिषदीय विद्यालयों के अध्यापकों के लिए एक राहत की खबर है। खबर के अनुसार अब अभिभावक खरीद सकेंगे परिषदीय बच्चों के लिए यूनिफॉर्म। सभी देय सुविधाओं के लिए प्रति बच्चे ग्यारह सौ रुपये का खर्च आता है। आइए जानते हैं कि ऐसा निर्णय क्यों लिया गया। देखिए, खबर लखनऊ से है। इसमें लिखा गया है कि बेसिक शिक्षा परिषद की ओर से संचालित स्कूलों में पढ़ने वाले विद्यार्थियों के अभिभावक अब अपने बच्चों के लिए खुद यूनिफॉर्म, स्वेटर, जूते मोजे और स्कूल बैग खरीद सकेंगे। अभी तक सरकार की ओर से हर शैक्षिक सत्र में बच्चों को यह सभी चीज़ें मुफ्त में दी जाती रही हैं। बेसिक शिक्षा विभाग चालू शैक्षिक सत्र में इन पर व्यय की जाने वाली धनराशि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र डीबीटी के जरिए सीधे अभिभावकों के बैंक खातों में भेजेगा। विभाग से यह प्रस्ताव कैबिनेट की मंजूरी के लिए भेज दिया गया है। बेसिक शिक्षा विभाग अभी इन चीज़ों की आपूर्ति जिला स्तर पर जैम पोर्टल पर टेंडर के जरिए करता था। टेंडर की प्रक्रिया में प्रायः भ्रष्टाचार की शिकायतें मिलती थीं। इन कार्यों की निगरानी पर बेसिक शिक्षा विभाग की काफ़ी ऊर्जा खर्च होती थी। लिहाजा विभाग ने तय किया है कि अब इन वस्तुओं की खरीदारी के लिए रकम सीधे बच्चों के अभिभावकों के बैंक खाते में मुहैया करा दी जाए। हर बच्चे पर खर्च होते हैं लगभग ग्यारह सौ रुपये। बच्चों को यूनिफॉर्म, स्वेटर, स्कूल बैग और जूते मोजे उपलब्ध कराने पर सरकार तकरीबन 1750 करोड़ रुपए खर्च करती है। हर बच्चे पर लगभग ग्यारह सौ रुपये की धनराशि खर्च होती है। सरकार की ओर से हर शैक्षिक सत्र में बच्चों को निःशुल्क पाठ्य पुस्तकें भी मुहैया कराई जाती हैं। यह व्यवस्था यथावत जारी रहेगी। देखिए, इन कार्यों की निगरानी के लिए विभाग की ऊर्जा तो खर्च होती ही है, लेकिन अध्यापकों की ऊर्जा के साथ ही साथ वो समय जो बच्चों को पढ़ाने में लगाना चाहिए वो भी नष्ट होता रहा है। हर वर्ष इन सुविधाओं से संबंधित भ्रष्टाचार भी सुनने को मिलता है। अभिभावक भी कभी साइज को लेकर तो कभी कपड़ों की क्वालिटी को लेकर अध्यापकों से कई तरह के सवाल जवाब करते हैं। निश्चित रूप से ये शिक्षकों के लिए एक राहत की खबर है। मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से जो जानकारी आपको दी गई वो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि विभाग से संबंधित और भी महत्वपूर्ण सूचनाएँ आपको समय से मिलती रहें। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।